uttarpradesh सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण, हज एवं वक्फ राज्य मंत्री दानिश आजाद अंसारी ने केंद्र द्वारा नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी CAA के नियमों को अधिसूचित किए जाने के एक दिन बाद मंगलवार को कहा कि इसको लेकर संदेह नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये नागरिकता देने वाला कानून है, किसी की नागरिकता छीनने वाला नहीं। भदोही जिले के प्रभारी मंत्री दानिश आजाद अंसारी ने यहां जिला अधिकारी कार्यालय में विकास कार्यों की समीक्षा बैठक के बाद संवाददाताओं से कहा कि केंद्र की ओर से सोमवार को लागू किया गया है CAA. CAA हर तबके, यहां तक कि मुस्लिम समाज ने भी इसका दिल खोलकर स्वागत किया है। आपको बता दें, केंद्र सरकार ने लोकसभा चुनाव से ठीक पहले सोमवार को विवादास्पद नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी CAA 2019 को लागू करने का ऐलान कर दिया, ताकि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आने वाले गैर मुस्लिम प्रवासियों को नागरिकता प्रदान की जा सके। CAA के नियम जारी हो जाने के साथ ही अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार इन तीनों देशों के प्रताड़ित गैर मुस्लिम प्रवासियों हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई को भारतीय नागरिकता देना शुरू कर देगी। अंसारी ने आगे कहा कि देश में CAA कानून लागू करने में मोदी की गारंटी है कि इससे देश में एक भी मुसलमान की नागरिकता छीनने का कोई खतरा नहीं और ना ही कोई संदेह होना चाहिए।